नमस्कार doston, ro filter support में आपका स्वागत है। doston ये जो दिख रहा है आपको, देखिए इनलेट वॉल बोलते हैं इसको, यानी कि हमारा जो water purifier है इसका जो प्री फिल्टर है इसको पानी देने के लिए, यानी कि अपने water purifier को पानी देने के लिए इसकी मदद होती है doston। मतलब हमारा जो नल होता है, यानी कि घर का जो पानी का मेन कनेक्शन होता है, तो इसको अपना water purifier ज्वाइन करने के लिए, अपना water purifier का water connection ज्वाइन करने के लिए ये इनलेट वाल्व का यूज़ किया जाता है। लेकिन इसको कैसे असेंबल करना है, कैसे जोड़ना है, तो ये आज हम देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो doston आपके सामने ये देखिए इनलेट वाल्व, देखिए इस तरह से असेंबल करना है। ये जो उसका कॉक है इनलेट वाल्व का, तो इसको पहले आपको टेफ्लॉन टेप मार के पूरा फिट करना है। देखिए इस तरह से, यानी कि ये नॉब है doston बंद चालू करने का, पानी बंद चालू करने का। और इसको अपलोड यानी कि लोड करना है उसको आपको इनलेट वाल के ऊपर। ये देखिए ये प्लास्टिक का ये वाल है मेरे पास, तो इसके ऊपर इस तरह से आपको इसको लोड करना है या फिर टाइट करना है doston, बहुत ही अच्छी तरह से टाइट करना है doston. ये देखिए, और प्लास्टिक में इसलिए लिया है doston क्योंकि जंग ना लग जाए, क्योंकि जंग का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है यहाँ, तो आ, हमने इसका ये सोल्यूशन निकाला है। और आगे वाली साइड को भी आपको टेफ्लॉन लगाना है। ये जो थ्रेड है ये देखिए ओपन वाले थ्रेड, तो इसको आपको टेफ्लॉन लगाना है। बहुत ही आपको जितना लगता है उतना आप टेफ्लॉन लगा कर लीजिए। टेफ्लॉन कम नहीं पड़ना चाहिए और बहुत ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हो गया तो क्रैक होने के चांसेस रहते हैं। तो जितना रिक्वायर्ड है अठारह से बीस राउंड इसको आप लगा सकते हैं। मतलब ये एवरेज बोल रहा हूँ मैं, इससे कम भी लग सकते हैं, इससे ज़्यादा भी लग सकते हैं। तो मैं और थोड़ा लगाऊंगा, ये देखिए, क्योंकि ये थोड़ा लंबाई में ज़्यादा है ना, तो इसलिए इसको ज़्यादा टेफ्लॉन लग रहा है। तो पूरे थ्रेड को मैं लपेट देता हूँ ये। और इसके साथ साथ तो ये हो गया, पूरी तरह से टेफ्लॉन लपेट कर हो चुका है doston। और अब क्या करेंगे, अपना जो क्या बोलते हैं इसको, नल है इनपुट वाटर का, यानी कि इनपुट नल, तो इसको ये देखिए इस तरह से रिमूव कर देंगे। ये आपको घुमा के रिमूव करना है। यहाँ पहला कनेक्शन नहीं है doston, मैंने जो पहले आपको थोड़ा दिखाया था ये अवेलेबल था, तो ये आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ इनपुट कनेक्शन नहीं है। इस तरह से ये नल आपको रिमूव कर देना है, हाथ से ही रिमूव करना है इसको। ज़्यादा हाथ से अगर नहीं होता है तो स्पैनर यूज़ करिए, कोई बात नहीं है। इस तरह से देखिए यहाँ का पूरा पानी बंद नहीं हुआ है, तो बंद हो जाएगा, ऊपर से बंद किया है। और ये जो बाहर वाले थ्रेड है ये देखिए, तो इस थ्रेड को आपको लपेट कर लेना है टेफ्लॉन। देखिए इस तरह से बहुत ही अच्छी खासी राउंड आपको मार देने हैं और सटीक तरह से बहुत ही अच्छी तरह से आपको टेपलान लगा कर लेना ताकि लीकेज नहीं होगा doston. टेपलान लगाने का उद्देश्य यही होता है कि लीकेज नहीं होगा। अगर टेपलान आप अच्छी तरह से नहीं लगाओगे तो लीकेज के चांसेस रहेंगे। टेपलान लगाने के बाद इस तरह से आपको ये समेट कर लेना है। और ये देखिए इस साइड में ये जो अपना इनलेट वॉल्व है तो उसके इस साइड में ये लगा देना है। देखिए फीमेल साइड में इनलेट वॉल्व की जो फीमेल साइड है तो उस साइड में आपको ये लगा देना है। और जो मेल साइड है मतलब ये थ्रेड वाली साइड है तो इसको क्या करना है आपको, अपने दीवार के अंदर जो नल है या पाइप है तो उसके पाइप पर ये आपको टाइट करना है। मतलब हमने अभी जो जहाँ से निकाला है ये नल निकाला है वह आपको इस तरह से ये देखिए लोड कर देना है। ये घुमा देता हूँ, देख सकते हैं आप। और ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना है doston, धीरे धीरे से धीरे धीरे से धीरे धीरे से आपको घुमाना है। तो यह पूरा टाइट हो चुका है तो मैं यहाँ ही चुप रहूँगा। अगर आपको यहाँ से भी आगे थोड़ा टाइट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये देखिए धीरे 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 आराम से आराम से आराम से, ये देखिए आराम से आराम से घुमाना है। आपको अंदाज़ा आना चाहिए कि ये टाइट हो चुका है या फिर क्रैक होगा। यहाँ से आगे आप घुमाओगे तो ये देखिए यहाँ फुल टाइट हो चुका है, तो फिर भी मैं थोड़ा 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 घुमा के उसको सीधा करूँगा। अगर ये देखिए क्रैक हो गया तो आपको आपका काम बढ़ जाएगा। तो इस तरह से ये देखिए टाइट हो चुका है, तो मैं इसको यही छोड़ दूँगा। तो इस तरह से अपना इनलेट वाल्व फिट हो चुका है। और ये देखिए आपको चालू करके देखा जाओ पानी, ये देखिए यहाँ से पानी आ रहा है, लीकेज थोड़ा भी नहीं है, आगे से ही पानी आ रहा है, मतलब दोनों भी नल चालू हो चुके हैं, पानी बंद हो चुका है। तो मैं इसको चालू कर दूंगा और आपको और एक बार दिखाऊंगा पानी चालू करके। तो आजा भाई, पानी चालू तो कर दिया है, बताया था ऊपर से। तो ये देखिए पानी आ गया। हम्म। तो ये आगे से पानी आता है, पीछे से पानी आता है, ये देखिए पीछे से पानी आता है, मतलब ये अपने ro water purifier को connection जाएगा। यहाँ आप पाइप लगाओ।